नमस्कार दोस्तों। आर्थिक तंगी, वित्तीय संकट, गरीबी, ये किसी भी विकसित समाज के लिए एक अभिशाप के समान है। परंतु अनफॉर्चुनेटली दोस्तों, हमारे देश में भी बहुत से लोग किसी न किसी वजह से आर्थिक तंगी का सामना करते हैं। अब मैं जिस आर्थिक तंगी की यहाँ पर दोस्तों बात कर रहा हूँ, उसका कॉन्टेक्स्ट, उसका बैकग्राउंड मैं ये लेके चल रहा हूँ कि कई बार अनावश्यक बहुत सारे लोन किसी व्यक्ति के सर पर बकाया खड़े हैं और वो उन लोन को चुकाने की पोजीशन में नहीं है, तो ऐसी परिस्थिति में बहुत सारे तकाजेदार भी खड़े हो जाते हैं। अब किसी व्यक्ति को ऐसी परिस्थितियों में क्या एक्शन लेना चाहिए, क्या उपाय हो सकते हैं कि वो व्यक्ति आर्थिक तंगी से बाहर आए या आर्थिक तंगी का आपको सामना ही ना करना पड़े, उसके लिए क्या प्रयास आपको उठाने चाहिए। कुछ ऐसे ही विषयों पर दोस्तों मेरा मन उद्वेलित था, तो मुझे लगा कि क्यों ना मैं इस विषय को लेकर के जनता जनार्दन के बीच पहुंचूं और अपने विचार साझा करूँ कि अगर आपको मेरे इन विचारों से कुछ बेनिफिट हो, आप वो बेनिफिट लेकर के अपने आप को एटलीस्ट इस आर्थिक तंगी की यदि किसी परिस्थिति से कोई व्यक्ति जूझ रहा हो तो उसे निकलने में मदद कर पाए। दोस्तों, अपनी बात को बल देने के लिए या मैं क्यों ऐसा इस विषय पर एक वीडियो लेकर के आपके समक्ष हाजिर हुआ कि एक एनसीआरबी किसी एजेंसी का suicides due to bankruptcy, poverty, joblessness पर डेटा जारी हुआ, वो भी 2020 का, मैं 2023 का डेटा मेरे पास में नहीं है। और यहाँ पर कुछ स्टेट्स महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्रा, तेलंगाना, तमिलनाडु का डेटा है आपके पास में, तो आप देख सकते हैं कि ये सुसाइड्स के कितने केस रिपोर्ट हुए because of bankruptcy, poverty, joblessness etcetera. यानी मैं ये बात आपके समक्ष रखना चाहता हूँ कि ये बड़े दुख की बात होगी कि हमारे समाज में किसी व्यक्ति को दिवालियेपन की वजह से, गरीबी की वजह से या जॉब छूट जाने की वजह से सुसाइड करना पड़े। ये अपने आप में एक पीक लेवल होता है। साथ ही दोस्तों, मैंने रिसेंटली कुछ ऐसी भी खबरें पढ़ी कि जहाँ पर किसी व्यक्ति ने सपरिवार भी ऐसा खुदकुशी का प्रयास किया या खुदकुशी कर ली, तो ये तो वास्तव में एक बहुत बुरी स्थिति है। तो इसी दृष्टि से ऐसी स्थिति किसी पर ना आए, इस कामना के साथ में मैं आगे अपने कुछ सजेशंस के साथ बढ़ूँगा। दोस्तों, सबसे पहले मैं ये मानता हूँ prevention is better than cure, यानी सावधानी में ही सुरक्षा है कि हमें यह सुनिश्चित करना चाहिए, पर्टिकुलरली तब जब हम अच्छे अर्निंग लेवल्स पर हों या जब हमारी फाइनेंशियल व्यवस्था सही चल रही हो, कि ऐसी परिस्थिति आए नहीं कि फाइनेंशियल क्राइसिस हो।
लेकिन कभी-कभी जब हम अपने सामान्य व्यवहार में या सामान्य परिस्थितियों में चल रहे होते हैं तो हम ऐसी प्लानिंग नहीं कर पाते या ऐसा सोच नहीं पाते या ऐसा देख नहीं पाते कि किसी वजह से अगर फाइनेंशियल क्राइसिस होगी तो वो परिस्थिति ही ना बन पाए। आप कहेंगे अनूप जी ऐसा क्या विचार है आपके यहाँ पर, मैं आपके समक्ष व्यक्त करता हूँ। I am of the mind that one should avoid taking unsecured loans और पर्सनल लोन्स। क्या होता है दोस्तों, कई बार हम रिश्तेदारों में या रिश्तेदारों के बाहर मित्रों में या किसी नोन पर्सन से अनसिक्योर्ड लोन ले लेते हैं किसी परिस्थिति में कि ठीक है साहब पैसे की जरूरत है, चलो साहब बैंक से कौन लेने जाए, अनसिक्योर्ड लोन ले लेते हैं। मेरे को लगता है सर कि आपको अनसिक्योर्ड लोन लेने से या बैंक एनबीएफसी के अलावा लोन लेने से जनरली बचना चाहिए। ऐसा क्यों? क्योंकि जो व्यक्तिगत रूप से हम लोन लेते हैं वहाँ पर तकाजे की पोजीशन ज्यादा रहती है बनस्पत बैंक या एनबीएफसी से। और अगर आप बैंक और एनबीएफसी में भी बोलेंगे तो मैं बोलूँगा सर बैंक से लोन लेना प्राथमिकता में रखें बनस्पत किसी एनबीएफसी से, क्योंकि एनबीएफसी के भी रिकवरी मैकेनिज्म बैंकों से थोड़े ज्यादा टफ होते हैं। और पर्सनल लोन क्योंकि एक छोटी अवधि का लोन होता है जिसमें ईएमआई का अमाउंट ज्यादा आता है, तो वो जनरली आपकी वित्तीय व्यवस्था को जल्दी बिगाड़ने की ताकत रखता है। Avoid short period loans for long term asset. मैंने एक मकान खरीदा साहब, उस मकान के लिए मेरी कॉस्ट आई मान लीजिए पचास लाख, और मैंने उसके लिए एक शॉर्ट टर्म लोन ले लिया, personal loan, credit card loan, और वो ले लिया सर केवल तीन साल का, पाँच साल का। तो नेचुरली मेरी ईएमआई की राशि बहुत ज्यादा होगी और जरा सी भी मेरी वित्तीय व्यवस्था डगमगाई तो वो ईएमआई का पेमेंट बाउंस होगा। That will lead to my financial crisis situation. This is what I want to message कि please be careful of this. Avoid high interest rates और फंड्स और द लोन्स। ये ऐसे लोन्स को दोस्तों अवॉइड करिए जहाँ तक संभव हो। जब आप लोन लेने जा रहे हैं, हम में से बहुत से लोग जब लोन लेना चाहते हैं तो उनके दिमाग में एक ही चीज होती है कि लोन मिल जाए, और वो ये नहीं देख रहे होते कि लोन किन कंडीशंस पर मिल रहा है या क्या रेट पर मिल रहा है। और बाद में जब हम अनाप शनाप इंटरेस्ट रेट का, चार्जेस का पेमेंट करते हैं तो बहुत चोट लगती है, दुख होता है कि अरे उस समय सोच लेते तो इस लोन में न फंसते। So I am of the mind कि please be careful of this. Avoid greed to earn extraordinary. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों कि कभी-कभी हम लोग ये विचार रखते हैं कि ये एक अच्छा दाव चलने का मौका है, क्यों ना हम एक बहुत अच्छी इनकम बनाने का ये एक तरीका है, इसको इस्तेमाल कर लें तो हमारी इनकम गजब भाग जाएगी या हमारे पास में एक बहुत अच्छी वेल्थ इकट्ठी हो जाए। मैं बुरा नहीं मानता दोस्तों ऐसा सोचने का, बहुत सारे लोग ऐसा करते भी हैं, कुछ लोग उनमें से सक्सेस भी होते हैं। आप मेरे शब्दों पर ध्यान दीजिए, बहुत सारे लोग करते हैं, कुछ लोग सक्सेस होते हैं। तो वो जो ज्यादातर लोग फेल होते हैं दोस्तों, वो कहीं ना कहीं फाइनेंशियल क्राइसिस में शिकार बनते हैं। तो फाइनेंशियल क्राइसिस में हम ना पड़े, इसके लिए ये भी सुनिश्चित करना जरूरी है कि हम किसी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गेन के ग्रीड में तो कहीं नहीं पड़ रहे।
आगे दोस्तों, avoid investing in Ponzi schemes. Bharatvarsh में मैं बहुत रिस्पेक्ट के साथ बोल रहा हूँ सर कि मूर्ख बनाने वालों की कमी है, बनने वालों की कमी नहीं है। ऐसा मेरा प्रोफेशनल पेशेवर अनुभव है। और ऐसी बहुत सी पॉन्जी स्कीम्स हैं जो आज भी चलाई जा रही हैं, चल रही हैं और बहुत से निवेशक उनमें इन्वेस्ट कर रहे हैं। और तो छोड़िए दोस्तों, ये जो ऑनलाइन गेमिंग चलते हैं जिसमें बड़े-बड़े क्रिकेटर्स पार्टिसिपेट करते हैं, आपको मेरे को आमंत्रित करते हैं कि अपनी टीम बनाइए, खेलिए, और लास्ट में आता है कि इस खेल में वित्तीय जोखिम शामिल है, सतर्क रहें। मैंने यहाँ तक देखा दोस्तों लोगों को कि वो ऐसे जोखिम वाले खेलों में जहाँ जोखिम कहा जा रहा है वहाँ पैसे उधार पर लेकर के लगाते हैं और बाद में पैसे डूब जाते हैं। और इस आस में शेयर मार्केट भी दोस्तों इसका एक उदाहरण है कि जहाँ पर लोग उधार लेकर के कि चलिए कोई बढ़िया दाव अपना भी निकल जाए, घुस जाते हैं और बाद में हो सकता है मूल भी संकट में आ जाए और उस मूल को चुकाना पड़ेगा मैं ब्याज जिस व्यक्ति से वो लोन लिया, जिस बैंक से वो लोन लिया। कहने का मतलब है दोस्तों, किसी प्रकार के लालच से अगर हम बच पाएँगे तो हमारी भावी फाइनेंशियल क्राइसिस क्रिएट ना हो, उस दृष्टि से भी हम एक इंपॉर्टेंट स्टेप की ओर बढ़ेंगे। ये सुनिश्चित करना इंपॉर्टेंट है। लेकिन कुछ और भी prevention is better than cure के मेरे सजेशन है जिन पर आगे लिए चलता हूँ। दोस्तों अगले कुछ सजेशंस में मैं ये कहूँगा, अवॉइड एग्जॉर्बिटेंट पर्सनल एक्सपेंसेस। कभी-कभी जब हमारी आय बढ़ती है तो हम फिजूल खर्ची में भी संलिप्त हो जाते हैं और इसका प्रभाव फाइनेंशियल क्राइसिस की ओर ले जाने के लिए हो सकता है। तो आप जरूर नजर रखें कि अगर हमारी फाइनेंशियल हेल्थ अच्छी है तो हमारे पर्सनल एक्सपेंसेस इतने अनाप शनाप ना हो जाएँ कि कल किसी वजह से फाइनेंशियल टाइटनेस आए तो हम उन पर्सनल एक्सपेंसेस को ना मीट आउट कर पाए। इसका इंपैक्ट दोस्तों फैमिली के मेंटेनेंस पर भी आता है। और मैं ये नहीं कह रहा आपको कंजूस होइए, मैं ये कहूँगा मितव्ययी बनिए, या जिनके पास में अच्छा धन है वो भी ये समझें कि कहीं ना कहीं उनके पास वो धन समाज की लागत पर भी है और समाज के लिए भी उन्हें एक अच्छा एग्जाम्पल रखना है। जैसे हमारे यहाँ शादियों में लोग अनाप शनाप खर्चा करते हैं, तो सर इसका प्रभाव क्या हम नहीं समझते क्या कि किसी दूसरे व्यक्ति पर भी वो दबाव जाता है? तो मुझे लगता है कि एक अच्छा एग्जाम्पल क्रिएट होना चाहिए कि एग्जॉर्बिटेंट एक्सपेंसेस से बचें। अवॉइड डेली रीपेमेंट लोन। मैंने कई बार सब्जी मंडी में या छोटे-मोटे किराने का काम करने वालों में, बिजनेसमैन में डेली रीपेमेंट लोन्स भी देखे। हो सकता है मेरी ये बात आपको जनरली डाइजेस्ट नहीं हो, लेकिन ऐसे भी लोन होते हैं दोस्तों पाँच हजार, दस हजार, पंद्रह हजार, स्मॉल टिकट साइज, जिसमें एक रिकवरी वाला रोज आपकी दुकान पे आके खड़ा होगा और आपसे दो सौ रुपए, पाँच सौ रुपए लेगा। अब किसी वजह से आपका गल्ला नहीं उठा उस दिन और गल्ला अच्छा नहीं उठने की वजह से आपकी किस्त डगमगाई, सामने वाला और ब्याज बढ़ा देगा। इस तरीके के लोनों से सर हो सके तो बचिए। Avoid issuing blank checks to the lenders. One of the biggest mistake I have seen happening to the people.
कि लोन लेते समय लोन की शर्तों में सामने वाले ने कहा, भैया मेरे को चेकबुक से चेक काट करके दो। हमने ब्लैंक चेक काट करके दे दिए साहब। अब वो ब्लैंक चेक में कल किसी वजह से हम फाइनेंशियल क्राइसिस में गए, सामने वाला क्या अमाउंट भर करके हमारे अगेंस्ट में रिकवरी करेगा? You can't think of that. इसलिए ब्लैंक चेक्स अपने लेंडर्स को देने से बचिए। Avoid gambling, investing lottery activities etcetera. Sir जुए से बचिए, ठीक है, और ऐसी इन्वेस्टिंग से बचिए जो गैम्बलिंग के नेचर की होती है। मैं इन्वेस्टमेंट से बचने की बात नहीं कर रहा, लेकिन गैम्बलिंग काइंड ऑफ इन्वेस्टमेंट से बचिए, लॉटरी की एक्टिविटी से बचिए। यहाँ लॉटरी की मतलब जो लक पर बेस्ड लॉटरी है उनके लिए मैं आपको बोल रहा हूँ, बहुत से लोग चिट फंड वाली लॉटरीज में भी पार्टिसिपेट करते हैं, वहाँ भी काफी डिस्काउंटेड रेट पर वो लोग पैसा उठाते हैं। मुझे लगता है जब तक आप श्योर ना हो कि जिस पर्पस के लिए पैसा उठा रहे हैं वो प्रोडक्टिव है, तब तक बोली वाली लॉटरी से भी बचिए तो अच्छा होगा। Think of availing an insurance cover for any kind of future mishappening. Rather मैं आपको ये बोलूँगा सर, जब हम लोन लेते हैं कई बार हम ये भी नहीं सोचते कि किसी वजह से अगर हम जॉब में नहीं रहे या बिजनेस के स्मूथ फंक्शनिंग में नहीं रहे तो हमारे लोन की किस्तों का क्या होगा। दोस्तों आजकल ऐसे भी प्रोडक्ट्स आने लगे हैं जो आपको इस तरीके की जॉब लॉस की रिस्क को भी सर्टेन मंथ्स तक कवर करने का ऑप्शन है। ऐसे ही मेडिकल मिसहैपनिंग अगर किसी व्यक्ति के साथ हो तो एक मेडिकल कवर अगर हम लेकर चलते हैं तो कम से कम अगर हमारा बिजनेस हैम्पर होता है, जॉब हैम्पर होता है, पर हमें अपने बीमारी से संबंधित खर्चों का रिइंबर्समेंट हो जाए तो एक मेडिकल इंश्योरेंस कवर तो प्रॉपरली हो हमारे पास में। मुझे लगता है दोस्तों अपने अनुभव से ये जो प्रिवेंशन के मेजर्स मैं आपके समक्ष जोड़ सका, शायद आप इसमें से बहुत सी चीजें फॉलो करते हो और यदि न करते हो तो आप प्रेरित हो कि आप इनमें से ज्यादातर पॉइंट्स पर बिल्कुल टू द पॉइंट खड़े रहें। दोस्तों बड़ी इंपॉर्टेंट बात पर आ रहा हूँ कि चलिए मान लीजिए किसी वजह से फाइनेंशियल क्राइसिस आ ही गई, भगवान ना करे किसी के साथ आए, लेकिन आप कहीं ना कहीं डिफॉल्टर हो गए, तो एनपीए यानी जहाँ आप अपने लोन का रेगुलर रीपेमेंट नहीं कर पा रहे, तो आपको क्या उस स्थिति को कैसे मैनेज करना है। मेरा कहना है सर, कहना शायद आसान है, करना मुश्किल है, आप यही कहेंगे, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा सर कि उस समय आपका एक मेंटल बैलेंस बना के रखना जरूरी है। और यहाँ जो सजेशन मैं देने जा रहा हूँ इनमें से कुछ या ज्यादातर सजेशन शायद आपके काम आए। पहला, inform the lender and try to negotiate the terms with the lenders for interest rate, tenure extension etcetera. जैसे आपने पाँच साल का लोन लिया, किस्त ज्यादा है, आपने सामने वाले को बोला किसी इंस्टीट्यूशन को कि भैया मेरे लोन की पीरियड बढ़ा दो, पाँच की जगह दस साल कर दो, हो सकता है किस्त आधी रह जाए। किस्त अगर आधी रह जाए तो आपका जो अभी बिगड़ा हुआ फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम है वो थोड़ा शायद पटरी पे आए।
Try to realise your asset and pay off your loans to the extent possible. कई बार हमारा संपत्ति में इमोशनल इंटरेस्ट होता है, जिस वजह से हम लंबे समय तक एनपीए रहने के बावजूद संपत्ति बेचने का डिसीजन नहीं ले पाते और हम सोचते हैं स्थिति सुधरेगी सुधरेगी, बल्कि और बिगड़ जाती है। और इस दौरान अगर हमने पहले वो संपत्ति बेच दी होती तो हो सकता है लोन से सेफली निकल भी गए होते। कभी-कभी ये कॉल भी लेना दोस्तों जरूरी होता है। साथ ही दोस्तों यदि ऐसी कोई परिस्थिति हो तो rather than selling of such particular asset by the financial institution और लेंडर, आप स्वयं उस एसेट को बेचने का प्रयास करेंगे तो शायद आपको अच्छा प्राइस मार्केट में मिले। Think of selling the asset than holding it for long. तो मेरे पिछले सजेशन में ही ये भी पॉइंट इन्वॉल्व था। Think of moving into a smaller home और एसेट। फिर मेरी बातें यहाँ जुड़ करके चल रही हैं कि इसको ईगो पर नहीं लेना साहब के बड़े मकान में हम रहते हैं या कैसे three B H K to two B H K. भगवान ना करे किसी के साथ ये परिस्थितियों पर, यदि है तो आपको ये डिसीजन लेने में भी मेरा मानना हिचकना नहीं चाहिए। Try to have one time settlement और लोक अदालत ऑप्शन काइंड ऑफ। अगर आप बैंकों से लोन लिए हुए हैं, एनबीएफसी से लोन लिए हुए हैं, तो आप कई बार ये भी सोच सकते हैं कि क्यों ना मैं एक वन टाइम सेटलमेंट, अब कोई मेरे को बोलेगा कि अनूप जी मेरे तो सिबिल खराब हो जाएगी। भाई साहब अगर आप फाइनेंशियल क्राइसिस में हैं और उस समय आप एक बार के लिए सिबिल को साइड रख करके अपने सेटलमेंट की ओर ध्यान दें कि एक बार ये किस्त के झंझट से निकले, तो शायद मेरे हिसाब से वो अच्छा ऑप्शन होगा बनस्पत उस समय टाइम बीइंग सिबिल की चिंता करना। अब बात करता हूँ दोस्तों कुछ लीगल राइट्स के। ये लीगल राइट्स का कहने का मतलब यहाँ ये नहीं देने जा रहा हूँ कि आपके यही लीगल राइट है, आप तो इनको लेके लड़ते रहिए, रीपेमेंट मत करिए। रीपेमेंट का प्रयास करना है। आपको ये पता होना चाहिए कि जब मैं डिफॉल्टर हूँ तब भी मेरे कुछ लीगल राइट्स हैं, जैसे right to get proper notice, कि अगर आपका कोई भी पर्टिकुलर डिफॉल्ट है तो डिफॉल्ट के लिए आपको सामने वाला बैंकर, एनबीएफसी एक प्रॉपर नोटिस देगा। बहुत सी बार दोस्तों जब हम अनसिक्योर्ड लोन ले लेते हैं तो सामने वाला इतनी परवाह नहीं करता कि वो हमें कोई लीगल नोटिस दे, वो तो सीधे आके हमारे घर पे धमक जाता है। इसलिए मैंने पहले ही कहा कि सर लोन लेना है तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लीजिए, बनस्पत प्राइवेट लेंडर्स के। वहाँ जाने का मतलब प्राइमा फेसा ही फंसना है। Right to decide the terms of contact. आप अगर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के साथ खड़े हैं तो आपको ये भी राइट है कि उनसे आपने लोन लिया है तो वो तय करेंगे कि आपको सवेरे सात से शाम के सात के बीच कांटेक्ट किया जा सकता है। ये नहीं कि रात को आकर के आपको परेशान कर रहे हैं, अर्ली मॉर्निंग आकर परेशान कर रहे हैं। Right to be treated with civility. आप एक नागरिक हैं, आपके साथ नागरिक का जो एक व्यवहार होना चाहिए, एक समानता का व्यवहार होना चाहिए। आपकी जो मैं कह सकता हूँ रिस्पेक्ट को मेंटेन करते हुए आपके साथ जो व्यवहार होना चाहिए वो आपका एक राइट है। And right to fair value, कि आपके साथ में एक फेयर ट्रीटमेंट भी हो और आपकी एसेट को भी एक फेयर वैल्यू पर ही रिकवरी की जाए। यानी ऐसा नहीं है कि आपकी एसेट तो है पचास लाख की, लोन है बीस लाख का, तो साहब इनकी एसेट बीस लाख में बेच दो और अपना तो पूरा हो गया। No, the institution should ensure कि अगर आपकी एसेट बेचनी पड़े तो वो उसकी फेयर वैल्यू पर बिके। Right to know the recovery agent, अगर बैंकिंग कंपनी ने, इंश्योरेंस कंपनी ने कोई रिकवरी एजेंट अपॉइंट किया है तो आपको उस रिकवरी एजेंट की ऑथेंटिसिटी जांचने का भी अधिकार है। तो ये कुछ राइट्स जो शायद आपके काम आ सके किसी ऐसी परिस्थिति में, मैंने यहाँ पर आपके समक्ष रखे। दोस्तों, जैसा कि मैंने शुरू में भी कहा कि अनफॉर्चुनेटली मुझे पिछले कुछ समय में अखबार में ऐसी दर्दनाक खबरें पढ़ने को मिली कि किसी व्यक्ति ने फाइनेंशियल क्राइसिस में सुसाइड कर लिया और यहाँ तक भी कि परिवार सहित सुसाइड कर लिया। सर, उन बच्चों का क्या दोष है कि जिनको एक अच्छा जीवन मिलना था और उन्हें किसी व्यक्ति ने फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से सुसाइड की ओर धकेल दिया। अगेन फिर कहूँगा, ईश्वर न करे किसी के साथ ऐसी परिस्थिति आए, पर सर अगर फाइनेंशियल क्राइसिस है तो शांत दिमाग से परिस्थितियों से निकलने का प्रयास हमें करना है, बनस्पत किसी सुसाइड की ओर बढ़ना। मैं रादर क्योंकि ये वीडियो बना करके आप तक पहुँच रहा हूँ, तो मुझे लगता है सर कि भारत सरकार को, राज्य सरकारों को भी ऐसे प्रयास करने चाहिए कि कोई ऐसी व्यवस्था कायम हो जिससे इस प्रकार के इंसिडेंट ना हो, और इस दिशा में एक सोशल सिक्योरिटी सिस्टम भी बनना चाहिए। जैसे for an example insolvency bankruptcy code नाम का एक लॉ दोस्तों आया, वो कंपनियों के लिए लागू हुआ, जिसमें इस कोड में इंडिविजुअल्स के लिए भी इंसॉल्वेंट घोषित होने का एक प्रॉपर तरीका है, लेकिन आज तक भारतवर्ष में वो लागू नहीं। हो सकता है भारत में अभी एक इतना मैच्योर सिस्टम नहीं आया कि एक इंडिविजुअल अपनी इंसॉल्वेंसी के लिए आईबीसी का दरवाजा खटखटा पाए, पर हो सकता है आने वाले टाइम में ये भी एक ऑप्शन डेवलप हो। तो मुझे लगता है कि भारतवर्ष में अभी बहुत लॉ को डेवलप होने की जरूरत है ऐसे व्यक्तियों के लिए जो किसी प्रकार से, चाहे अपनी गलती से, चाहे बिना गलती के किसी बैड फाइनेंशियल डिसीजन की वजह से फाइनेंशियल क्राइसिस में फंसे हैं और उन्हें भी जीवन का, अच्छे जीवन का एक अधिकार है, ऐसा समझ करके लॉ को भी डेवलप होना चाहिए। अंत में दोस्तों, मैं मानता हूँ कि ये वीडियो काफी लंबी रही आपकी एक्सपेक्टेशन से, पर मेरे पास में भी इस सीरियस टॉपिक के लिए जो भी इनपुट्स मैं यहाँ पर आप तक रख सकता था वो रखने का प्रयास करने का यही एक आ, समय जो मैं ले सका आपका, उसके लिए जरूर मैं धन्यवाद करता हूँ। मैं ये जरूर कहूँगा सर कि चाहे फाइनेंशियल क्राइसिस हो फिर भी हमें कोशिश करना है कि मुस्कुराते रहना है। हो सकता है आपके अनूप जी आप तो इमोशनल बातें करते हैं, लेकिन अपने बच्चों के लिए, अपने परिवार के लिए मुस्कुराते रहना है। और अगर हमारी परिवार पूरा एक है, हमारे साथ है, तो हो सकता है हम उस समय के भावावेश में आकर के किसी गलत डिसीजन को करने से बचे और आने वाले समय में फाइनेंशियल क्राइसिस से निकले। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ में कि कभी किसी पर फाइनेंशियल क्राइसिस ऐसी ना आए कि उन्हें गलत डिसीजन लेना पड़े और सरकार इस विषय में काम करे कि लोगों का प्रॉस्पेरिटी लेवल बढ़े, आय की समानता का वितरण बढ़े। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ यहाँ पर विराम लेता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।